स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel EASEMYINVESTMENTS। Friends, आज की इस वीडियो में हम IRCTC के शेयर के बारे में बात करने वाले हैं। आपको बताने वाले हैं कि क्यों ये शेयर आने वाले टाइम में एक बहुत बड़ा मल्टी बैगर रिटर्न दे सकता है। इस स्टॉक का जो आगे का TARGET है वो बहुत बड़ा हो सकता है। डिटेल में शेयर के बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। ध्यान से इस वीडियो को एंड तक सुनिए और समझिए कि IRCTC में किस रणनीति के तहत आप मोटा पैसा कमा सकते हैं। फ्रेंड्स, हमने अपने चैनल पर आईसीआईसीआई बैंक लगभग तीन सौ बीस रुपये में, टाटा मोटर्स एक सौ अस्सी रुपये में, डिक्सन टेक्नोलॉजी आठ हज़ार, आठ हज़ार छः सौ के आसपास, राणे ब्रेक लाइनिंग आरसीएफ जैसे वेरी लेस नॉन शेयर भी हमने आपको अपने चैनल पे रिकमेंड किए थे पिछले पाँच से छः महीने में, और ये सारे स्टॉक ऑलमोस्ट डबल हो चुके हैं। तो आप बने रहिए EASEMYINVESTMENTS के साथ में स्टॉक मार्केट की हर न्यूज़ पर और हर स्टॉक पर सबसे सटीक और सबसे सही विश्लेषण पाने के लिए। फ्रेंड्स, IRCTC के शेयर में पिछले दो महीने में एक ज़बरदस्त रैली देखने को मिली है। स्टॉक ने लगभग पच्चीस परसेंट का मूवमेंट पिछले एक से डेढ़ महीने में दिया है, पर अभी भी ये स्टॉक जो है बहुत तगड़े रिटर्न आपको शॉर्ट टू मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म में दे सकता है। ब्रीफ में इस कंपनी की प्रोफाइल के बारे में बात करते हैं। फ्रेंड्स, बेसिकली ये जो है पीएसयू कंपनी है, भारत सरकार की कंपनी है और इसके चार मेजर बिजनेस हैं। मिनी रतन कंपनी में ये कंपनी कैटेगराइज है। Catering, travel and tourism, e e ticketing और ड्रिंकिंग वाटर का इसका बिजनेस है। और मेजॉरिटी ऑफ रेवेन्यू, पचपन परसेंट रेवेन्यू इसका कैटरिंग से आता है, जहां पर ये रेलवे को अपनी कैटरिंग सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा नॉन रेलवे में भी ये अपनी कैटरिंग सर्विसेज को प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा जो है ड्रिंकिंग वाटर से लगभग दस परसेंट, ई टिकटिंग से बारह परसेंट और ट्रैवल एंड टूरिज्म से तेईस परसेंट के आसपास का बिजनेस इस कंपनी का आता है। फ्रेंड्स, इस कंपनी ने रिसेंटली जो है बस टिकट की बुकिंग भी स्टार्ट करी है। इसके अलावा फ्लाइट की टिकट ऑलरेडी जो है यहाँ पर होती है। टिकटिंग से इनका बारह तेरह परसेंट के आसपास का रेवेन्यू आता है, पर जिस तरह से ये बिजनेस डिमांडिंग बढ़ रही है, डिमांड ONLINE TICKETING की, और पेंडेमिक के बाद में डिजिटल प्लेटफॉर्म का यूज़ बहुत ज़्यादा बढ़ा है। इसके अलावा भी डिजिटल प्लेटफॉर्म को लेके लगातार अवेयरनेस बढ़ रही है। जिस तरह से स्मार्ट मोबाइल का चलन बढ़ा है, यहाँ पर फ्रेंड्स ONLINE TICKETING में साठ परसेंट से ज़्यादा की जो है जंप देखने को मिल सकती है। इनका जो कैटरिंग का बिजनेस है वहाँ पर भी इन्होंने सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा प्राइस बढ़ाए हैं। तो आने वाले टाइम में अगले कुछ क्वार्टर्स में जब फुल फ्लैज सारी ट्रेन चले जाएंगी, इसका जो रिवेन्यू है उसमें बहुत शार्प जंप देखने को मिलेगा। इसके बाद अनरिजर्व्ड जो कोचेज हैं उनको भी सेकंड सिटिंग कैटेगरी में रेलवे कन्वर्ट करने का प्लान कर रही है, तो वहां पर उनकी भी बुकिंग जो है IRCTC के थ्रू ही होगी। तो ONLINE TICKETING कारोबार का जो बिजनेस है, ONLINE TICKETING सेगमेंट है, उसमें जो रिवेन्यू है वो अगले तीन चार साल में मल्टीफोल्ड जो है जंप आपको दिखा सकता है। और कैटरिंग का और ट्रैवल एंड टूरिज्म का जो बिजनेस है वहां पर भी बहुत ज़बरदस्त जंप आपको आन-, आने वाले समय में देखने को मिल सकता है। तो एक तो ये फैक्टर है कि आने वाले समय में जो है बहुत ज़बरदस्त रेवेन्यू ग्रोथ आपको अगले कुछ क्वार्टर्स में IRCTC में देखने को मिल सकता है। रिसेंटली कंपनी ने ओएफएस किया था, गवर्नमेंट ने जो है अपनी स्टेक घटाकर 75% करी है as per the SEBI norms. और यहाँ पर बहुत बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स ने तेरह सौ सड़सठ रुपये के आसपास ओएफएस आया था, अपना पैसा यहाँ पर लगाया है। और जबकि इस कंपनी का ढाई साल पहले जब आईपीओ आया था वो तीन सौ रुपये पे आया था, तो आप समझ लीजिए कि किस तीन सौ रुपये पे पहले जो है आईपीओ आया था और अब तेरह सौ सड़सठ रुपये में भी काफ़ी बड़े नाम ओएफएस में देखने को मिले हैं। तो आप समझ लीजिए कि कितनी बड़ी वैल्यू जो है बड़े इन्वेस्टर्स एफआईआई इस स्टॉक में आने वाले समय में देख रहे हैं। नाइनटीन थर्टी नाइन रुपीज़ इसकी आज की सीएमपी है और जो इसका एक्सपेक्टेड ईपीएस है एफ आई ट्वेंटी थ्री का वो लगभग पैंसठ से सत्तर रुपए के आसपास आना चाहिए। फ्रेंड्स अब आप बहुत ध्यान से एक बात समझिए, अभी रिसेंट में एक आईपीओ जो है कल खुलने जा रहा है इजी ट्रिप प्लानर्स का, ईज माई ट्रिप के नाम से जो वेबसाइट चलाती है, उसका भी रिव्यू हमने किया है, आप देख सकते हैं हमारे चैनल पर उसको लेकर वीडियो हमने डाली है। वहां पर वो आईपीओ लगभग सिक्सटी फाइव सेवेंटी के आस्किंग पी पे आ रहा है और लगभग ग्रे मार्केट में पचास परसेंट से ज़्यादा प्रीमियम उस आईपीओ को मिल रहा है। और भी आप को-, कोई भी कंपनी देख लीजिए जो ऑनलाइन बिजनेस से जुड़ी हुई है, बहुत कम कंपनी लिस्टेड है, पर उसके अलावा जो भी कंपनी लिस्टेड है उसमें एक तो ये हो गई जो ईज माई ट्रिप जिसकी हम बात कर रहे हैं। इसके अलावा इन्फो एज एक कंपनी है जो इसकी पीयर नहीं है पर काफ़ी सारी वेबसाइट्स को यानी कि ऑनलाइन बिजनेस में जो वेबसाइट्स हैं उसको ऑपरेट करती है और कितने हाई वैल्यूएशंस पर वो कंपनी जो है ट्रेड कर रही है आप देख सकते हैं। IRCTC एक जो है मोनोपोलिस्टिक बिजनेस को ऑपरेट करता है जहां एंट्री बैरियर है। रेलवे में कैटरिंग का और रेलवे की टिकटिंग का जो है एक्सक्लूसिव एक्सेस सिर्फ इन्हीं के पास है, जहां पर लगभग एंट्री बैरियर है। और इसके अलावा जो फ़्लाइट बुकिंग हो गया, बस बुकिंग हो गया, उस तरह के सेगमेंट में ONLINE TICKETING के लगभग हर सेगमेंट में कंपनी पेनिट्रेट कर रही है। रेल नीर नाम से इनकी एक काफ़ी बड़ी ब्रांड है मिनरल वाटर की, जहां भी जो है ग्रोथ बहुत अच्छी देखने को मिली है और स्पेशली जो है जिस तरह से ट्रेन्स दोबारा स्टार्ट हो रही हैं वहां पर जो है उस सेगमेंट में भी काफ़ी ज़बरदस्त ग्रोथ हमें देखने को मिलेगी। IRCTC आप समझ लीजिए कि अभी भी अगर एफ वाई ट्वेंटी थ्री के वैल्यूएशंस पे हम कंपेयर करें तो लगभग 30 के पी पे ट्रेड कर रहा है और वैसे इस सेगमेंट की कोई ज़्यादा कंपनी लिस्टेड नहीं है, पर आप समझ सकते हैं कि इंटरनेट के बिजनेस से जुड़े हुए जितनी भी कंपनीज हैं वहां पर किस तरह के वैल्यूएशंस जो अनलिस्टेड कंपनी भी है मार्केट उनको दे रही है। ऐसे में IRCTC की जो ग्रोथ है वो बहुत डिमांडिंग भी है और ऊपर से बहुत ज़्यादा प्रॉमिसिंग है। अगर हम इसको फैक्टर्ड इन करके देखें कि एक पीएसयू कंपनी है, उसके हिसाब से भी अगर हम एक कंजर्वेटिव वे में लेके चलें तो एफ वाई ट्वेंटी थ्री में अगर सत्तर रुपये के आसपास का ईपीएस कंपनी क्लॉक करती है तो ये आपको ये शेयर बहुत यहाँ से भी 25 से 30% का रिटर्न अगले एक साल में बहुत ईजिली दे सकता है। बट ये एक कंपाउंडिंग ग्रोथ स्टोरी है जिसको आप अगले 4-5 साल के लिए खरीदिए। हो सकता है ये स्टॉक जो है आने वाले टाइम में, जिस तरह से डिक्सॉन हमने आपको रिकमेंड किया था सात आठ हज़ार के लेवल पे, वो स्टॉक आज बीस हज़ार का लेवल टच कर चुका है। ऐसे काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स आपके पास हैं। इन्फो एज का शेयर ही खुद जो है इक्कीस सौ बाईस सौ के रेंज में ट्रेड करता था, जो पाँच हज़ार रुपये टच कर चुका है। ये कंपनी भी आने वाले टाइम में उस तरह का मल्टीफोल्ड रिटर्न दे सकती है। यहाँ पर काफ़ी सारे ट्रिगर हैं, डिसइन्वेस्टमेंट का भी ट्रिगर जो है लगातार बना हुआ है। सरकार जो है जिस तरह से जिन कंपनी में वैल्यूज़ हैं उनमें लगातार डिसइन्वेस्टमेंट कर रही है। इसके अलावा ONLINE TICKETING का बिजनेस, कैटरिंग जो हमने डिस्कस किया उसमें तो ग्रोथ इंटैक्ट है ही। और यहाँ पर फ्रेंड्स जो है रेलवे में जिस तरह के सुधार लगातार हो रहे हैं, प्राइवेट ट्रेन चलाने की बात हो रही है, जो नॉर्मल पैसेंजर्स ट्रेन है उनमें एसी कोचेज लगेंगे, सेकंड सीटिंग को बढ़ावा देने की बात हो रही है, तो वहाँ पे आप समझिए कि उनका टिकटिंग का सारा काम अल्टीमेटली IRCTC के पास आना है, कैटरिंग का सारा काम IRCTC के पास आना है। ये एक मल्टीफोल्ड ग्रोथ स्टोरी है जिसको आप हर डिप्स पे एक्यूमुलेट करिए और खरीद के भूल जाइए। अगले 2 से 3 साल में ये मल्टीफोल्ड रिटर्न आपको दे सकता है। इवन शॉर्ट टर्म में भी अगर अगले एक साल में आप देखें तो यहाँ से भी 20 से 25% का रिटर्न IRCTC आपको आराम से दे सकता है। फ्रेंड्स, फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इस वीडियो को लेकर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। वीडियो पसंद आई है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, EASEMYINVESTMENTS को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.